हेलो दोस्तों, नमस्कार। smkc चैनल में मैं आप सब लोगों का दिल से बहुत बहुत स्वागत करता हूं। सो दोस्तों, इस वीडियो में हम लोग कवर करने वाले हैं लगभग चार से पाँच इंपॉर्टेंट स्टॉक से जुड़े इंपॉर्टेंट बातें, आपके कुछ डाउट्स भी हैं उनको भी हम लोग सॉल्व करने की कोशिश करेंगे। तो चलिए स्टार्ट कर लेते हैं सबसे पहले HAL के साथ। सो डेफिनेटली ये सरकारी कंपनी है, आप सब लोगों को पता है डिफेंस सेक्टर से बिलोंग करती है। एंड डिफेंस सेक्टर अगर देखा गया तो कुछ ज़्यादा ही फॉर्म में हम लोग को चलते हुए देखने को मिल रहा है। एंड इससे रिलेटेड अलग-अलग खबरें भी हम लोग को सामने आती हुई देखने को यहाँ पे मिल रही है। एंड खास करके जो खबरें हैं वो पॉजिटिव टोन हम लोग को ज़्यादा देखने को यहाँ पे मिल रहा है। सो HAL की अगर हम लोग बात करें, आपको सभी को पता ही है कि खबरें आ जाती है तो रिपोर्ट के जरिए आ जाती है या फिर ऑफिशियल आ जाती है। बट ऑफिशियल खबरें आपको पता ही है मार्केट में बहुत मतलब लेट आ जाती है, उसके पहले रिपोर्ट के जरिए जो खबरें होती है ना, इसी के चलते बाजार में ज़्यादा रिएक्शन देखने को मिल जाता है। हाँ, ये बात भी उतनी सच है कि कभी-कभी रिपोर्ट के जरिए खबरें जो रहती है वो हम लोग को गलत भी साबित होते हुए देखने को मिल जाती है। एनीवेज, सो अभी की अगर मैं खबर अगर आपके सामने यहाँ पे रख दूँ तो आप यहाँ पे देख सकते हो कि सोर्सेज के जरिए एक खबर सामने फिलहाल तो आ रही है कि HAL फोकस कर रहा है कि एडिशनल 50 तेजस जो एयरक्राफ्ट है उनके अलग-अलग टाइप्स के आप लोगों को तेजस फाइटर्स देखने को यहाँ पे मिल जाते हैं। ठीक है, जैसे कि अगर हम लोग बात करें एम के वन ए, ये जो तेजस एयरक्राफ्ट है, हाँ, इससे रिलेटेड इनको बड़ा ऑर्डर शायद से यहाँ पे मिल सकता है, या फिर इसी से रिलेटेड और भी अलग-अलग टाइप के जो तेजस रहते हैं उनका ऑर्डर इनको यहाँ पे मिल सकता है। इसका मतलब हम कह सकते हैं कि मतलब चांसेस है करके, ठीक है, अभी तक मिला नहीं है करके, इसके ऊपर उनका फोकस है करके। आपको पता ही है बहुत सारे निगोशिएशंस करने पड़ते तभी जाके वो डील हो पाएगी करके। ठीक है, तो अगर ये डील हो जाती है तो ऑब्वियसली HAL के लिए एक और अच्छी खासी खबर होगी, क्योंकि इनके ऑर्डर्स बुक्स लगातार बढ़ते हुए देखने को मिलेंगे। ये जो तेज़ी हम लोग को पाँच साल में तीन सौ परसेंट की देखने को मिली है, इसके पीछे का रीज़न ही यही है कि इनको मल्टीपल ऑर्डर्स यहाँ पे मिले हैं। क्योंकि मतलब आप बोल सकते हो कि ये जो पिछले कुछ साल यहाँ पे रहे हैं, जितना ऑर्डर बुक इनका यहाँ पे बढ़ा है, कई सालों तक उनका ऑर्डर बुक इतना यहाँ पे बढ़ा भी नहीं था। सो जितना ऑर्डर बुक बढ़ेगा, जितना पेमेंट होगा तो रेवेन्यूज़ बढ़ेंगे, रेवेन्यू बढ़ेगा तो प्रॉफिट बढ़ेगा, प्रॉफिट बढ़ेगा तो अर्निंग्स बढ़ेंगे, मतलब ईपीएस में भी हम लोग को जंप देखने को यहाँ पे मिल जाएगा। सो यही बेसिक सा गणित हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल जाता है। तो HAL इसी चीज़ के चलते हमेशा हर किसी के रडार के ऊपर यहाँ पे रहता ही है। मैं अगेन कहना चाहूँगा दोस्तों, मैं कोई रिकमेंडेशन नहीं देता हूँ कि आपको जाना है नहीं जाना है, वो आपकी मर्जी। यूजुअली होता क्या है, हाँ, कि पहले, पहले से मैं इन स्टॉक्स को यहाँ पे कवर करता था, देन बाद में तेज़ी देखकर बहुत सारे लोग खुश होकर निवेश कर लेते हैं कि चलो ये तो सही जा रहा है करके। ठीक है, तो ऐसा नहीं होना चाहिए, आपको बिजनेस स्ट्रक्चर यहाँ पे समझ में यहाँ पे आना चाहिए, उसी के हिसाब से आप लोगों ने विचार करना चाहिए। एंड देखिए, ये तो रिस्क है ही कि गवर्नमेंट कंपनी है, होने के लिए कुछ भी हो सकता है, अभी हाँ बोलेंगे कभी ना बोलेंगे। हम लोगों ने ऑलरेडी इसके रिलेटेड बहुत सारे डेमोस देखे हैं, तो ये भी पॉइंट आपको पता होना चाहिए, वो अनअवॉइडेबल रिस्क है। ठीक है, अभी हमारी बाइंग पुरानी होती है तो इसके चलते क्या होता है कि कल अगर कुछ उन्नीस बीस हुआ एंड अगर स्टॉक बहुत भी गिर गया तो भी हम लोग प्रॉफिट प्रॉफिट में ही यहाँ पे रहते हैं। ये बहुत बड़ा एडवांटेज होता है। तो ये सारे पॉइंट्स आप लोगों ने मद्देनजर रखते हुए डिसीजन लेना होता है, ठीक है। ये एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है। सिमिलर वे अगर हम लोग बात करें mazagon dock शिप बिल्डर्स में भी यही चीज़ें चलती हुई देखने को मिल रही है कि कुछ और नए सबमरीन से रिलेटेड शायद से इनको ऑर्डर यहाँ पे मिल सकते हैं। उड़ती उड़ती खबरें होती है दोस्तों, कोई मतलब बोलते हैं ना, कोई ऑफिशियल खबरें यहाँ पे नहीं होती है, ठीक है। बट ये चीज़ें फिलहाल तो बाजार में चलती हुई देखने को यहाँ पे मिल रही है। अगर आ गई खबर इसी से रिलेटेड तो डेफिनेटली इनको यहाँ पे और अच्छा खासा तेज़ी का माहौल यहाँ पे मिल सकता है। ऑलरेडी आप अगर देखोगे स्टॉक ये हज़ार हज़ार परसेंट भागते क्यों है। अगर आपको बिजनेस समझ में आ जाता है, ठीक है, अगर आपको प्रॉपरली गवर्नमेंट कहाँ पे अच्छा खासा मतलब निवेश कर रही है ये समझ में अगर आपको आ जाता है तो डेफिनेटली आप ऐसे कंपनीज में भी निवेश करके पैसा यहाँ पे कमा सकते हो, ठीक है। तो mazagon dock में भी ये जो तेज़ी हम लोग को देखने को मिली थी इसी से रिलेटेड देखने को मिली थी। बड़े बड़े सबमरीन्स हम लोग को इनको ऑर्डर मिलते हुए देखने को यहाँ पे मिल चुके हैं। तीस तीस हज़ार करोड़ के ऑर्डर्स इनको मिलते हुए देखने को मिल चुके हैं। एंड ऐसे ही और अगर ऑर्डर इनको मिलेंगे तो स्टॉक्स में तेज़ी देखने को मिल जाएगी। हाँ, अगर ऑर्डर नहीं मिलते हैं, सूखा पड़ जाता है तो आपको पता ही है स्टॉक फिर करेक्ट भी हो जाएगा। तो ये क्लैरिटी आप में होनी चाहिए कि बॉस क्यों ऊपर जा रहा है स्टॉक, क्यों नीचे आ रहा है स्टॉक। ऐसा नहीं कि बस वीडियो गेम है करके ऊपर जा रहा है तो खरीद लिया, नीचे जा रहा है तो चलो अभी बेच दो करके नहीं। आपको धंधा समझ में आना चाहिए, तभी जाके आप बड़ा पैसा वेल्थ क्रिएट कर पाओगे, ठीक है। वरना तेज़ी में खरीदोगे, नीचे नीचे मंदी में बेच दोगे तो हाथ में तो कुछ प्रॉफिट यहाँ पे बचेगा नहीं, ठीक है। तो ओवरऑल अगर देखा गया तो हम कह सकते हैं कि सरकार बहुत ही ज़्यादा बुलिश है और डिफेंस सेक्टर की ओर। बुलिश मतलब क्या कि जितने भी डिफेंस के ऑर्डर निकल रहे हैं हमारे स्वदेशी कंपनीज़ को ही आत्मनिर्भर भारत के चलते ही उनको ये ऑर्डर्स यहाँ पे मिल रहे हैं, तो इसका फ़ायदा इन कंपनीज़ को यहाँ पे होता ही होता है, ठीक है। अभी ये देखने वाली बात रहेगी कि अभी और ऑर्डर्स कितने सारे यहाँ पे सामने आते हैं, तो इसके चलते आप डिफेंस कंपनी को रडार के ऊपर रख सकते हो। डन। अगर हम लोग बात करेंगे दोस्तों तो ITC, यस ITC हर किसी के रडार के ऊपर कल के दिन रहेगा। क्यों? क्योंकि आप सभी लोगों को पता ही है जो फैसला यहाँ पे बोर्ड ने लिया था ITC के कि हम लोग डी मर्जर कर रहे हैं होटल बिजनेस को, ठीक है, तो कुछ अप्रूवल्स चाहिए होते हैं, तो इसके लिए जो एक फाइनल अप्रूवल यहाँ पे चाहिए तो फोर्टीन अगस्त मतलब कल के ही दिन की अगर हम लोग बात करें, ठीक है, तो यहाँ पे फाइनल अप्रूवल हम लोग को सामने आते हुए देखने को यहाँ पे मिल सकता है। तो इसी चीज़ के चलते ITC हर किसी के रडार के ऊपर यहाँ पे रहने वाला है। अभी बहुत सारी चीज़ें क्लियर हो जाएंगी कि यहाँ पे क्या इनका प्लानिंग यहाँ पे रहेगा, क्या टाइमिंग यहाँ पे हो सकता है, कब तक लिस्ट करने की बातें यहाँ पे करेंगे। तो जो भी आपके सवाल थे उसके जवाब हम लोग को शायद से कल के दिन देखने को यहाँ पे मिल सकते हैं। तो इसलिए ITC हर किसी के रडार के ऊपर यहाँ पे होगा ही होगा। डन। अगर हम लोग यहाँ पे बात करेंगे दोस्तों तो RVNL, यस कल के दिन भी बहुत सारे लोगों ने पूछा था सर RVNL से रिलेटेड वीडियो तो बना लिया बट कंपनी के Q1 के नंबर आए उससे रिलेटेड कुछ बोला नहीं। तो अभी क्या ही बोले दोस्तों, आप सभी लोगों को पता ही है कि कंपनी में काबिलियत है ना, तो आज नहीं तो कल इनको बड़े ऑर्डर्स मिल जाएंगे, वो मिल भी चुके हैं, तो ऑटोमेटिकली इनके नंबर भविष्य में सुधर जाएंगे। हाँ, इस वक्त के नंबर की बात करें ठीक रहे, ऐसी कोई बात नहीं, आप, आप चेक कर सकते हो कि रेवेन्यू ट्वेंटी परसेंट बढ़ा है, प्रॉफिट भी पंद्रह परसेंट ग्रो होते हुए देखने को यहाँ पे मिला है। बट हाँ, सडनली आप देख सकते हैं कि भविष्य में इनके एक नंबर ऐसे होंगे कि नॉर्मल नॉर्मल ऐसा लगेगा और ऐसा लगेगा अरे इतने नंबर कैसे बढ़ गए करके। तो दोस्तों वही है कि अभी इन कंपनीज को जो कॉन्ट्रैक्ट्स यहाँ पे मिले, देखिए कॉन्ट्रैक्ट मिलना मतलब अकाउंट में पैसा नहीं आता है। जब से मतलब आप जैसे जैसे काम कंप्लीट करने जाते हो ना, वैसे वैसे आप लोगों को वो पैसा मिल जाता है, ठीक है। तो उस हिसाब से आप चीज़ें भविष्य में यहाँ पे देख सकते हो। इसीलिए तो कि भविष्य में ये चीज़ें होगी तो इसीलिए स्टॉक पहले ही भाग जाता है, ठीक है। मार्केट ऐसा नहीं होता है कि भविष्य में बहुत बड़े अच्छे नंबर आएंगे और फिर हम लोग तेज़ी दिखाएंगे, ठीक है। तो मार्केट ये पहले एंटिसिपेट कर लेता है कि क्या हो सकता है करके, एंड इसी चीज़ को क्या बोलते हैं, फैक्टरिंग करके चलता है। शेयर प्राइस में ये सारी चीज़ें ऑलरेडी इंक्लूड है करके, ठीक है। तो ये देखने वाली बात रहेगी कि और इनको कितने सारे ऑर्डर्स यहाँ पे मिलते हैं। ये मैं ऑलरेडी आप लोगों को बोल चुका हूँ। देखिए सरकारी स्टॉक्स में जाना मुझे भी पता है बहुत ज़्यादा रिस्की होता है, कोई भी डिसीजन ऊपर नीचे कर लेते हैं, बट येस अगर देखा गया तो defence sector and railway sector इससे रिलेटेड ज़बरदस्त परफॉर्मेंस हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल रहा है। मतलब बहुत सारे ऑर्डर्स यहाँ पे मिल रहे हैं, बहुत सारे डेवलपमेंट्स होते हुए देखने को मिल रहे हैं। एंड इंडिया अगर आगे ग्रो करेगा तो इन सेक्टर की ओर सरकार को खर्च करना ही पड़ेगा। मैंने इसके पहले भी कहा है कि डिफेंस सेक्टर की बात करें, सत्तर कितना seventy two seventy four billion dollar का हमारा बजट है डिफेंस से रिलेटेड, एंड पड़ोसी China almost triple two billion dollar, मतलब तीन से चार गुना। तो ऑब्वियसली अगर हम हमारे लिए सबसे ज़्यादा थ्रेट वही है, तो एटलीस्ट हमारा बजट सौ के ऊपर जाना चाहिए, डेढ़ सौ के ऊपर जाना चाहिए। एंड जैसे ही जाएगा तो आत्मनिर्भर भारत मतलब स्वदेशी कंपनीज को ही ज़्यादा ऑर्डर्स मिलने चाहिए। तो ये बहुत लंबी अवधि का खेल है, ऐसा नहीं कि शॉर्ट टर्म वाला खेल है। और लंबी अवधि के खेल में आपको पता ही है स्टॉक ऊपर से तीस चालीस परसेंट भी नीचे आते हैं। सो ये सारा ड्रामा हम लोग को भविष्य में भी देखने को यहाँ पे मिलने वाला है। सिमिलर वे रेलवे स्टॉक्स की भी बात करें, ऑलरेडी मैं आपको बता चुका हूँ, जो बहुत लंबी पारी खेलेगा रेलवे स्टॉक्स में बहुत अच्छा कमा सकता है सरकारी सेक्टर होने के बावजूद, क्योंकि इंडिया को ग्रो करवाना है यहाँ पे, तो रेलवे की कनेक्टिविटी होना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। एंड वो काम बहुत ही रैपिड स्पीड से हम लोग को आगे बढ़ते हुए देखने को मिल रहा है। सो इस चीज़ के चलते दो सेक्टर आप लोगों के रडार के ऊपर यहाँ पे रहने चाहिए। नेक्स्ट अगर हम लोग बात करेंगे दोस्तों तो S B I cards, yes S B I cards की अगर हम लोग यहाँ पे बात करें, हाँ ये एक ऐसा स्टॉक है जो कई टाइम तक एक ही दायरे में हम लोग को अभी तक चलते हुए देखने को यहाँ पे मिल रहा है। पहले की अगर हम लोग बात करें, यहाँ पे कंपनी ने बहुत अच्छा कमबैक यहाँ पे किया था, बट शेयर ओवर होल्डिंग की अगर हम लोग बात करें, यस ये एक ऐसा शेयर होल्डर था एस बी आई कार्ड का जिसके पास I guess दस पंद्रह परसेंट की होल्डिंग थी। लगातार हैमरिंग, बार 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 बेच कर बेच कर बेच कर एस बी आई कार्ड हम कह सकते हैं कि जो अच्छा कर रहा था उसको हज़ार के नीचे वापस लेकर यहाँ पे आ गए करके। हाँ अभी वो कंप्लीटली एग्जिट यहाँ पे हो चुके हैं। सो एस बी आई कार्ड की अगर हम लोग बात करें, ऑब्वियसली नाम में एस बी आई यहाँ पे आ चुका है तो पैसा तो डूबेगा नहीं, बट येस अभी तक अगर देखा गया टाइमिंग के हिसाब से इतने भी कुछ खास रिटर्न बनते हुए देखने को नहीं मिले हैं। बात करें यहाँ पे अच्छी खबर की, तो ये तो खबर आज नहीं तो कल तो आने वाली थी, आप सभी लोगों को पता है UPI. UPI में इंडिया को जो सक्सेस मिला मिला है पूरे विश्व में इसका डंका बजा आप सभी लोगों को पता ही है। एंड UPI की बात करें पहले कैसे हुआ करता था, येस आपके अकाउंट में जो पैसा है, ठीक है, उसी को आप क्या कर सकते हैं, UPI लिंक कर सकते थे, ठीक है, मतलब आपके अकाउंट से ही पैसा कट होता था। बट बाद में जैसे कि आप सभी लोगों को पता है कि क्रेडिट कार्ड को भी आप UPI अटैच कर सकते हो। मतलब आपके अकाउंट में पैसा भी नहीं है, स्टिल आप क्रेडिट के ऊपर क्या कर सकते हो, ट्रांजैक्शन कर सकते हो। ऑब्वियसली आपको बाद में पेमेंट देना पड़ेगा। ये कंपनीज के लिए बहुत अच्छा है, बट जो यूज़र रहेगा उसके लिए बहुत ही घातक है, क्योंकि समझ में नहीं आता है जब आप खर्च करते ही जाते हो करते ही जाते हो, ठीक है, उसका ठिकाना नहीं रहता एंड बाद में बहुत लंबा चौड़ा बिल यहाँ पे आ सकता है। सो यही चीज़ अभी हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल चुकी है कि फाइनली SBI card ने भी अलाउ कर दिया है रुपे क्रेडिट कार्ड यूज़र कि आप UPI से पेमेंट कर सकते हो। तो इससे रिलेटेड स्टेप्स भी आप लोगों को यहाँ पे मिल चुके होंगे, अगर आप चाहो तो यहाँ पे कर सकते हो, कोई स्पॉन्सर वीडियो नहीं है, सिर्फ आपको बताने के लिए कि यस अभी ये चीज़ यहाँ पे भी आती हुई देखने को यहाँ पे मिल चुकी है। ये तो आना ही था, आज नहीं तो कल, जस्ट वक्त की बात यहाँ पे थी। तो इसके चलते हम लोग ज़रूर कह सकते हैं कि बहुत अच्छे खासे बिजनेस यहाँ पे हो सकता है एंड SBI card को फ़ायदा हो सकता है, क्योंकि अगर आप ऑनलाइन शॉपिंग करने भी जाओगे बहुत सारे ऐसे डिस्काउंट होते हैं वो स्पेसिफिकली क्रेडिट कार्ड के ऊपर ही यहाँ पे मिल जाते हैं। तो इस चीज़ का फ़ायदा अभी बहुत सारे लोग उठाते हुए भी देखने को यहाँ पे मिल जाएंगे। सो ज़रूर इस चीज़ के चलते आने वाले numbers and SBI card आप लोगों के रडार के ऊपर ज़रूर रहना चाहिए। देन आखिरी स्टॉक की अगर हम लोग बात करेंगे, यस बहुत सारे लोगों ने कमेंट भी यहाँ पे किया था, ये एक पॉइंट कवर करना रह गया था, कौन सा, infosys का। सर ये सेबी से रिलेटेड क्या इशू हुआ है? ऑब्वियसली अभी की खबर नहीं है, दस अगस्त मतलब हम कह सकते हैं फ्राइडे के आसपास हम लोग को ये चीज़ें देखने को यहाँ पे मिली थी। फ्राइडे नहीं, मतलब हम बोल सकते हैं गुरुवार के दिन, ठीक है। तो हाँ, SEBI send a warning letter to the Infosys on updation delay. So ये क्या है एग्जैक्टली एंड इसके चलते क्या पैनिक करना चाहिए? हाँ, जो हुआ है वो गलत हुआ है, ठीक है, बट इसका अर्थ ये नहीं कि चलो स्टॉक कोलैप्स हो गया, ठीक है, ऐसी कोई बात नहीं। आप जब भी कोई बिजनेस करते हो ना, सेबी के कुछ रूल्स होते हैं दोस्तों, डिस्क्लोजर नॉर्म्स भी होते हैं, तो उसके हिसाब से आपको चीज़ों को अपडेट करना होता है एंड अगर आप अपडेट नहीं करोगे तो आपको यहाँ पे वार्निंग लेटर आ जाता है। तो यही चीज़ हम लोग को infosys में होती हुई देखने को यहाँ पे मिल चुकी है। सो जो मैटर हम लोग को देखने को मिल रहा है ये अभी का नहीं है, थोड़ा सा पुराना मैटर है यहाँ पे। तो infosys ने इससे रिलेटेड क्या क्लैरिफिकेशन दिया, तो उन्होंने कहा कि कोविड पेंडेमिक चल रहा था एंड इसके चलते बहुत सारे लोग वर्क फ्रॉम होम यहाँ पे कर रहे थे। तो अगर देखा गया तो प्रॉपर तरीके से कोऑर्डिनेशन यहाँ पे हो नहीं रहा था कि रिकॉर्ड्स को मेंटेन करने के लिए बहुत डिफिकल्टी यहाँ पे हो रही थी। तो इसी चीज़ के चलते यहाँ पे मतलब जो एस डी डी हम लोग को जो प्रॉपरली ये सारी चीज़ें अपडेट करनी होती है इन्फॉर्मेशन, वो यहाँ पे हम लोग को डिले होती हुई देखने को यहाँ पे मिली है। हालांकि ये जो एक्सप्लेनेशन उन्होंने दिया है उसके चलते अगर हम लोग बात करें तो सेबी ने उनका एक्सप्लेनेशन ये अच्छी तरीके से एक्सेप्ट नहीं किया है एंड उन्होंने वार्निंग दिया है कि इस प्रकार के रीजंस नहीं चलेंगे, आपको प्रॉपर तरीके से इन चीज़ों को मेंटेन रखना पड़ेगा, वरना हम आपके ऊपर कार्रवाई यहाँ पे कर सकते हैं। कार्रवाई मतलब मॉनेटरी पेनल्टी यहाँ पे लगा देंगे। तो ये पॉइंट भी उन्होंने यहाँ पे बोला है। देन आ जाते हैं सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ की ओर, क्या इसके चलते क्या कोई फाइनेंशियल इंपैक्ट पड़ेगा क्या? मतलब फाइनेंशियल इंपैक्ट अगर पड़ता है ना तो फिर शेयर के प्राइस के ऊपर इंपैक्ट पड़ता है। तो infosys ने कहा है कि इसके चलते कोई फाइनेंशियल इंपैक्ट पड़ेगा नहीं। ऑब्वियसली infosys तो बोलेगा ही बोलेगा, बट अगर हम भी हमारे हिसाब से अगर इन चीज़ों को देखें तो ऑब्वियसली कोई भी फाइनेंशियल इंपैक्ट फिलहाल तो पड़ते हुए देखने को नहीं मिलेगा। अगर ये बार बार चीज़ें हो जाती है एंड अगर इनके ऊपर पेनल्टी लग जाती है तो फिर थोड़ी बहुत दिक्कतें यहाँ पे हो सकती है, वरना लॉन्ग टर्म के लिए अगर देखा गया तो इतना कोई भी पैनिक करने की ज़रूरत यहाँ पे नहीं है। ऐसा नहीं होगा कि स्टॉक सीधा फिफ्टी परसेंट क्रैश हो जाएगा करके, ऐसा नहीं है। ये ऐसे बहुत सारे डिस्क्लोजर वाली चीज़ें हम लोग को चलते हुए देखने को यहाँ पे मिल जाती है।
सो ठीक है दोस्तों, आशा करता हूँ आपको वीडियो हेल्पफुल लगा होगा। तो चाहो तो आप इसको लाइक एंड शेयर कर सकते हो। एंड डीमैट अकाउंट अगर आपने अभी तक ओपन नहीं किया है तो लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में 25 वीडियो की लिस्ट आपको बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट मिल जाएगी। आपका नाम, कौन सा अकाउंट आपने लिंक के थ्रू ओपन किया है, प्रॉपरली कमेंट सेक्शन में मेंशन कर देना। तो हफ्ते भर के अंदर अंदर सारे लेक्चर्स मेरे साइड से फ्री ऑफ कॉस्ट प्रोवाइड कर दिए जाएंगे, ताकि आप शेयर बाजार को आसान भाषा से सीख सको। So that's it, thank you very much दोस्तों, we will be meeting our next video. तब तक के लिए बाय बाय।